ठीक हो गया, समझ गए इतना। तो इस चित्र में आप क्या देख रहे हैं कि इसमें क्या है, इंसेक्ट दिखाई दे रहा है आपको। तो क्या हो गया, इंसेक्ट वाला जो <clears throat> परागण होता है उसमें थोड़ा सा क्या होता है कि जिन भी पेड़ों में ये परागण होगा उसके जो बाह्य दल तो हरे होते हैं, क्योंकि दल कैसे होते हैं, रंगीन होते हैं। तो रंगीन होने का कारण क्या है कि ये क्या कर रहे हैं कि इंसेक्ट को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहे हैं। होता है ना कि जब हम किसी अच्छी चीज़ को देखते हैं, अच्छे फूलों को देखते हैं तो हम भी अट्रैक्ट होते हैं। तो प्लांट <clears throat> जो ये इंसेक्ट है ये क्या करते हैं, इसकी आकर्षकता की वजह से इसके पास आते हैं। और कुछ प्लांट में आपने देखा होगा कि मकरंद पाया जाता है, ठीक है, यानी कि एक स्वीट पदार्थ पाया जाता है मकरंद। तो वो क्या होता है कि अगर भंवरा है, कोई भी इंसेक्ट है, वो उसके लालच से क्या आएगा, फूल के पास आएगा और इसी लालच के चक्कर में क्या होगा कि उसको खाने को मीठा पदार्थ तो मिल गया और उसके पैरों में क्या हो गया, पोलन ग्रेन चिपक गए। अब वो दूसरे, जैसे यहाँ पे ये बैठा हुआ है ना, तो परागणों को ले रहा है यहाँ पर ये, अब ये दूसरे इसमें जाएगा तो यहाँ पर क्या करेगा, परागण की क्रिया करेगा। तो ये वाले जो फूल होते हैं वो क्या होते हैं, चमकदार होते हैं, मकरंद युक्त होते हैं, ताकि कीट पतंगे क्या हो, इसकी ओर क्या हो सकते हैं, आकर्षित हो सकते हैं। ठीक हो गया बच्चों, तो ये क्या हो गया आपका कीट परागण। ठीक है, इसी से रिलेटेड एक और है कि पक्षी परागण। ठीक है, पक्षी परागण मतलब कि पक्षियों के द्वारा, और जिन प्लांट्स में ये होता है तो वो कहाँ पाए जाते हैं, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। और ये इनके जो पुष्प होते हैं वो नलिकाकार होते हैं या प्यालेनुमा होते हैं। तो इसलिए क्या है कि जो पंक्षी है वो अपनी चोंच द्वारा इसका मकरंद लेते हैं और उसके पंखों में क्या होता है उस वक्त परागण चिपक जाता है और वो फिर एक फूल से दूसरे फूल में जाते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, जो मादा फूल है उसके वर्तिकाग्र तक परागण क्या होते हैं, पहुँच जाते हैं। ठीक है, तो प्रकृति ने कितना अच्छा बनाया है, आप सोचिए कि इंसेक्ट हमारे पास आए तो फ्लावर को क्या दे दिया उन्होंने, मकरंद दे दिया, कि लालच दे दिया, नहीं तो वो नहीं आएँगे। ठीक है, ऐसी जो रात के फूल होते हैं, ठीक है, वो कैसे होते हैं, वो चमकीले नहीं होते, वो कैसे होते हैं, वाइट कलर के होते हैं। ठीक है, वाइट कलर के होंगे तो क्या होगा, स्पष्ट दिखाई देंगे रात में, और चमगादड़ आदि पक्षी क्या करते हैं, उसमें परागण की क्रिया को पूर्ण करते हैं। ठीक है, क्योंकि रात में क्या होते हैं, कुछ पक्षी चमगादड़ है, उल्लू है, इस तरीके से जो पक्षी होते हैं वो निकलते हैं। ठीक है, और कुछों में क्या होता है कि गिलहरी द्वारा, ठीक है, गुलमोहर और सेमल के जो पेड़ होते हैं वहाँ पर गिलहरी क्या करती है, परागण की क्रिया करती है। और कुछ प्लांट्स में घोंघे परागण की प्रक्रिया पूरी करते हैं। तो मतलब जितने भी वैरायटी के हमारे पास प्लांट है उतने ही वैरायटी का हमारे पास क्या है, परागण की क्रिया भी है, यानी कि एजेंट भी है। दो प्रकार के एजेंट बताए थे मैंने आपको, क्या क्या। पहला क्या था कि अबायोटिक एजेंट, यानी कि अजैविक और जैविक। अजैविक में क्या आ गया आपका, हवा है, पानी है। ठीक है, दोनों माध्यम से परागण की प्रक्रिया पूरी हो सकती है। पर, परागण है क्या एक्चुअली कि परागकोश से परागणों का निकलकर वर्तिकाग्र तक पहुंचने की प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, परागण कहते हैं। तो क्या हो गया, ये हवा द्वारा।